सुजानपोर टीरा में बाड नम्बर 2 को सुधारने के लिए नगर परशब ने कमर कसली है यात रहे कि बाड नम्बर 2 में नोन जाने बाले रास्ते की हालक, दिन प्रती दिन दे नहीं हो रिती जिसमें लोग कूडा करकट नाले में फेंक रहे थे जिससे लोगों को दुर्गन से निकलना भी मुश्किल हो गया था लेकिन अब नगर परशब द्वारा जे बीसी के द्वारा भी नाले की साफ सफाई करवाई जा रही है ताकि लोगों को आने जाने मेसो भीदा मिल सके जिससे लोगों को दुर्गन से निकला में मुश्किल हो गया है ग्यात रहे कि ये रोड एतिहासिक नौन की तरफ जाता है जिससे पानी के सत्रोत को साफ रखने के लिए सरकार लोगों से बादा करती नजर आ रही है लेकिन रास्ते में गंदेगी का आलम होने के करन कूरा क अरकट बरसात के दिनों में नौन के साथ मिल जाता है जिससे लोगों और नगरपरशद दौरा बार नमर 2 के नाले के सुत लेते हुए बही लिंक रोड से रास्ता बना दिया है बही जेवी सी के दौरा नाले की साफ सुपाही करवाई जा रही है ताकि लोगों को आने जान कार्या अरम करने जा रही है ताकि छोटी और बड़ी गाड़ियां आसानी से उस मारग से गुजर सके नगर परश्ट के अदिक्ष अशोक महरा ने बताया कि बार नमबर दो में साफ स्पाई का द्यान व्यपारी रखें यदि कोई नाले में कूडा करकड फैंकता हुआ नजर किये जाएंगे वहीं उन्होंने आग्ये किये कि वेपारी बर्ग और गरों की लोग कूडा नाले में ना फैंके नगर परश्ट की गाड़ी सुबा शाम मुख्या बासर में कूडा एकतित करने के लिए गुमती है तो कूडा उसी गाड़ी में डाले ताकि गंदिगी का आल उद्रिवाल लगाने का भी प्रपोजल उपयोगत हमिरप्र को बेज दिया है जिसका मुख्या करन कूडा करकट नौन तक ना पहां सके और आवारा पश्टों के जुन्ड नौन के पानी को दूशित ना कर सके उसको मिल्कुल साफ कराया जा रहा है उसके बाद अगर कोई भी घंकता हूं मिलताता है उसकर कड़ी कारवाई जी जाएगी भूरा जो अपना जो गाड़ी आती है उसमें फैंके गाड़ी दो टैम आ रही है इसमें फैंके अगर जाएगे बहुत है जल्दी बहुत ही जल्दी उसका काम नगए बाद है जाएगे जल्दी उसका काम नगए बाद है